मैं हूं समर्पित बृजवासी और आज आपका एडिटर और आपकी संवाददाता दोनों ही गायब हो चुके हैं, कोई भी नहीं है और हम जाने वाले हैं, आपको लेकर के चलने वाले हैं एक बहुत ही स्पेशल जगह पे। तो चलिए शुरू करते हैं अपने इस सफ़र को। हम हो चुके हैं रेडी और आप देख सकते हैं कि कमल भाई भी रेडी है।
भैया का गोप्रो हमने चोर लिया है मैंने रातों रात।
<laughs> आपके प्यारे एडिटर के पास उसका गोप्रो नहीं है। चलिए अब हम इस सफ़र को शुरू करते हैं और निकलते हैं दिल्ली के लिए।
हम सुबह साढ़े पाँच बजे निकल चुके थे, अब हम इतने बोर हो चुके हैं कि अब हम एफ एम सुन रहे हैं।
एफ एम सुना करके बोर कर रहे हैं, ब्लूटूथ चल नहीं रहा है शायद। तो ये है करिश्मा, अभी मिली थी आपको वीडियो में।
हाय।
तो ये बहुत ही स्पेशल फ्रेंड है, ये है कनाडा में अभी। तो हर किसी को एक कैनेडियन फ्रेंड मिलनी चाहिए जो कि कनाडा से आया और अच्छी अच्छी घड़ियाँ और सनग्लासेस आपके लिए लेकर के आया है।
खुश सबके लिए।
हमारी कार ड्राइव कर रहे हैं अमित भैया, जो कि बहुत ही मस्त गाड़ी चलाते हैं। हमको बिल्कुल ब्लेजिंग फास्ट तरीके से सेफ सुरक्षित लेकर के आ गए हैं वो। और ये हमारे साथ दिल्ली तक है। तो चलिए चलते हैं बीकानेर वाला पहले।
अगर आपको कोई गिफ्ट चाहिए तो इनसे कांटेक्ट करिए।
तो अपने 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 नहीं को कोई गिफ्ट चाहिए तो फिर कोई ऐसे दोस्त ढूंढिए अपने लिए और जो अब्रॉड सेटल्ड हो
जो अब्रॉड सेटल हो और फिर आप उनसे अच्छे टर्म्स रखिए जिससे कि वो लेके आए,
लेके आए। गोप्रो भी दुबई से आया था क्योंकि कोई हमारे दोस्त थे अच्छे तो तब आया था।
तब वो वहां से ले।
देखिए हाँ, टर्म्स अच्छे बना के रखे हैं।
जितने भी लोग बाहर हो आप उनसे प्लीज टर्म्स अच्छे बना के रखिए, चाहे कुछ रिश्तेदारों से बनाए ना बनाए, पर फ्रेंड्स से सबसे अच्छे टर्म्स बना के रखिए।
तो यात्रियों को लग गई है भूख, तो हम पहुंच चुके हैं बीकानेर। तो अमित जी कुछ कहना चाहेंगे आप?
ये कहना चाहूँगा इस चैनल को खूब सब्सक्राइब करें, खूब प्यार दें इसको।
तो मेन्यू है बहुत बड़ा, अब ये सोच रहे हैं कि आखिर में क्या करा जाए।
फाइनली हमने अपना ब्रेकफास्ट ऑर्डर कर दिया है और हम बैठ चुके हैं अब अपना। <laughs> केसरिया लस्सी कैसी हो रही है बताना मुझे। हाँ
Really good, proper kesar taste.
मैं अब लेकर के आऊँगा ना फिर अपने लिए। हम पहुंच चुके हैं फाइनली दिल्ली। अब हम जाएंगे मेट्रो से, हमारा साथ यहीं तक था करिश्मा के साथ। तो हम फाइनली एयरपोर्ट पे पहुंच चुके हैं, टी थ्री इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे, और हमारी फ़्लाइट का बोर्डिंग टाइम अभी थोड़ी ही देर में है। तो चलिए चलते हैं एयरपोर्ट।
सो हाय एवरीवन, हम फाइनली गुवाहाटी पहुंच गए थे। एक घंटे हम जाम में भी लगे रहे, तो उसके बाद वीडियो बनाने की हिम्मत तो बिल्कुल भी नहीं बची, पर लेकिन आज सुबह टाइम से उठ के फ्रेश होके हमने माँ कामाख्या के दर्शन कर लिए हैं। मंदिर आपको दिखाते हैं। तो अब हम आ गए हैं माँ कामाख्या स्वीट्स में। तो ये देखिए, सिर्फ कलर में ऑरेंज नहीं है, इसका फ्लेवर भी बिल्कुल ऑरेंज जैसा ही है। तो ये ट्राई करना, आपको लगेगा जैसे फैंटे वाला रसगुल्ला आप खा रहे हो। यहाँ पे बहुत ही अच्छी क्वालिटी के स्टोन का सामान, स्टोन की प्लेट, स्टोन ग्लास, छोटे छोटे सामान जो कि आप ले जा सकते हैं अपने घर में अपने साथ एक दाम पे। माँ कामाख्या स्टोर है ये भी। रास्ते से आप बस जब चढ़ना शुरू करेंगे ऊपर मंदिर के लिए, यहीं पे आप देखेंगे। कामाख्या मुख्य मंदिर के दर्शन कर लेने के बाद हम निकल पड़े अपने अगले पड़ाव की ओर, और वो पड़ाव दूर नहीं बल्कि नीलांचल पर्वत पे ही माँ कामाख्या के मंदिर के पास में ही स्थित हैं। वो हैं दस महाविद्याओं के मंदिर, जो कि एक कामाख्या शक्तिपीठ ही ऐसा है जहाँ के आसपास आपको सभी दस महाविद्याओं के मंदिर विद्यमान मिलेंगे। तो दस महाविद्याओं में से प्रमुख तीन महाविद्याएं माँ त्रिपुर सुंदरी, कमलात्मिका और मातांगी, ये तीन महाविद्याओं के दर्शन आपको मंदिर के मेन गर्भगृह में ही हो जाते हैं। और इसके बाद मंदिर से बाहर आके यदि आप मुख्य द्वार से नीचे उतरना शुरू करते हैं तो आपको अपने बाएं हाथ की तरफ सबसे पहले माँ तारा का मंदिर मिलेगा, और उसी से थोड़ा आगे जा कर के आप देखेंगे महाविद्याओं में प्रथम महाविद्या हैं माँ काली, उनका मंदिर आप देख पाएंगे। और अब आप देख सकते हैं माँ छिन्नमस्ता का मंदिर।
मंदिर में अंदर शूट करने की अनुमति नहीं है और ऊपर मंदिर के दाईं ओर के रास्ते में अगर आप अंदर जाते हैं गली में तो वहाँ पे आपको एक सीढ़ियाँ मिलेंगी। उन सीढ़ियों से नीचे जा कर के वहाँ पे माँ धूमावती का मंदिर है। और धूमावती मंदिर के सामने से ही अगर आप सीढ़ियाँ लेते हुए नीचे उतरते हैं तो वहाँ पे आपको मिलेगा माँ भैरवी का मंदिर। और यहाँ भैरवी मंदिर के पास ही आपको मिलेगा एक बहुत ही प्राचीन कुंड, जिसमें आपको बहुत ही प्राचीन कछुए देखने को मिलेंगे, जो कि यहाँ बहुत सालों से रहते हैं। माँ कामाख्या पीठ की एक खासियत है कि यहाँ पे माँ भगवती जल के रूप में निवास करती हैं। तो आइए अब हम चलते हैं माँ बगलामुखी के मंदिर में। माँ बगलामुखी और भुवनेश्वरी दो ऐसे मंदिर हैं जिनके लिए आपको थोड़ा सा चलना पड़ेगा और बाकी ये मंदिर जो हैं वो सब पास में ही हैं।
तो माँ बबला के दर्शन हो चुके हैं, अब हम जा रहे हैं माँ भुवनेश्वरी। थोड़ा सा दूर है और रास्ता रहा ये। तो ज़्यादातर जो शक्तिपीठ हैं वो सब पहाड़ों में है।
तो इसी के साथ हमारी दस महाविद्याएँ जो कि शुरू हुई माँ काली के मंदिर से और अब पूर्ण हुई है माँ भुवनेश्वरी के मंदिर से। आप एक बात जो ध्यान देने वाली है वो ये है कि कामाख्या पीठ जो है यही एक ऐसा शक्तिपीठ है जहाँ पे आसपास में दसों महाविद्याओं के मंदिर भी विराजमान हैं। तो आप जब भी आएँ गुवाहाटी तो ज़रूर Kamakhya mandir आएँ और Kamakhya mandir के साथ इन दसों महाविद्याओं के दर्शन को भी ज़रूर ग्रहण करें और अपने जीवन में सौभाग्य को प्राप्त करें। तो अब हम जा रहे हैं उमानंद मंदिर में। जो मान्यता है वो ये है कि Kamakhya mandir का दर्शन करके अगर आप उमानंद मंदिर का दर्शन नहीं करते हैं तो कामाख्या दर्शन का जो पूर्ण फल है वो आपको प्राप्त नहीं होता है। तो आज जो हमें वहाँ लेकर के जा रहे हैं वो हैं चिवंत जी। ये हमें लेकर के जाएंगे उमानंद मंदिर तक। बोट पॉइंट है जहाँ पे फेरी लेकर के आपको मंदिर जाना होता है, वहाँ तक ये हमको ड्रॉप करेंगे। उसके बाद हम फेरी लेकर के मंदिर में लेकर के चलेंगे आपको।
तो joshi story के दोस्तों, तो आज हम आपको कुछ नया दिखाने जा रहे हैं। ब्रह्मपुत्र नदी, यहाँ पे रास्ता कुछ अलग है।
तो हम पहुंच गए हैं उमानंद मंदिर पे।
तो umanand मंदिर पे हम आ चुके हैं। ऊपर सामने आप देख सकते हैं मंदिर का एक मुख्य द्वार है। थोड़ी सीढ़ियाँ हैं, पर अगर आपने शीतला देवी वाला ब्लॉग देखा होगा तो उतनी सीढ़ियाँ नहीं हैं।
सर्वमङ्गलमङ्गले शिवे सर्वगतारिके शरण त्र्यम्बके गौरी नारायणी नमोस्तुते।
तो अब इसी के साथ हम वापस पहुंच चुके हैं new Delhi T three terminal पे और हमारी गुवाहाटी की जो यात्रा थी वो सक्सेसफुल रही। हम उम्मीद करते हैं कि आपको भी माँ कामाख्या के दर्शन करके उतना ही सुकून मिला हो जितना हमको आपको ये ब्लॉग बनाने में मिला है। आपके लिए इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको गुवाहाटी उतना ही सुंदर लगा हो जितना हमें लगा। Thank you so much.